Hello doston, मेरा नाम है vishesh arya. दोस्तों कैसे हो आप सभी लोग। तो दोस्तों आज हम एक बिल्कुल डिफरेंट वीडियो आपके लिए यहाँ पे लेकर आए हैं। दोस्तों हमारे smartphone में Technology इतनी यहाँ पे बढ़ गई है आज के टाइम पे, आपने देखा होगा 10x zoom से लेके 120x zoom तक हम यहाँ पे कर लेते हैं अपने स्मार्टफोनों से। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ smartphone में ऑप्टिकल जूम यहाँ पे आपको देखने को मिलता है और कुछ smartphone में डिजिटल जूम यहाँ पे देखने को मिलता है। ऑप्टिकल जूम उसे कहते हैं जिसमें जो सेंसर होता है, एक फिजिकल पार्ट होता है, वो मूव होता है, जो हमारी लाइट को आने में दिक्कत यहाँ पे नहीं देता, यानी कि पूरी क्वालिटी हमें यहाँ पे देखने को मिलती है, कोई क्रॉप वीडियो हमें यहाँ पे देखने को नहीं मिलती। लेकिन डिजिटल जूम में क्या होता है, यहाँ पे क्रॉप वीडियो हमें देखने को मिलती है जिससे हम यहाँ पे जूम को देखते हैं। लेकिन दोस्तों आज मैं एक, एक ऐसी चीज यहाँ पे बनाने वाला हूँ जो यहाँ पे ऑप्टिकल तरीके से 87x zoom करके आपको यहाँ पे दिखाएगी। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने एक telescope बनाने के लिए, एक यहाँ पे जूम करने के लिए हम क्वालिटी यहाँ पे चेक करेंगे कि ये वाली जो जूम है जो हम यहाँ पे बना रहे हैं इस telescope को, इससे कितना अच्छा रिजल्ट यहाँ पे निकल के आएगा, वो मैं आपको आज की वीडियो में यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो को एंड तक देखना। और दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले कहना चाहूंगा, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके रखिए इसी तरह की Technology रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। अब दोस्तों हम इस चीज़ को प्रैक्टिकल तौर पे भी यहाँ पे करके देख सकते हैं, अपने घर पे भी काफ़ी आसान है, आपके प्रोजेक्ट में काम करेगा अगर आप यहाँ पे साइंस को पढ़ रहे हैं तो। अब दोस्तों यहाँ पे मैंने करा क्या है, यहाँ पे सिर्फ एक 50 mm का लेंस मंगाया जिसकी फोकल लेंथ 700 mm है और साथ में मैंने 8 mm का आई पीस यहाँ पे मंगाया है। जो यहाँ पे जो वो 50 mm का लेंस है उस पूरी लाइट को कैप्चर करके 87x magnification करके हमें उस पॉइंट पे देगा। हम उस आई पीस से यहाँ पे इसको देखेंगे और अपने smartphone को लगा के देखेंगे और क्या डिटेल यहाँ पे आएगी वो हम बाद में यहाँ पे देखेंगे। और अगर हम इससे आगे अगर हम जाते हैं तो यार ज्यादा पैसे पे करने पड़ते हैं, तो मैंने सोचा जुगाड़ करके आप लोगों के लिए यहाँ पे बनाया जाए। तो यहाँ पे मैंने चार्ट पेपर को लिया, चार्ट पेपर को फोल्ड करके फोल्ड करके ट्यूब यहाँ पे बना लिया, यानी पाइप टाइप में यहाँ पे बना लिया, क्योंकि मार्केट में मुझे मिला नहीं तो मैंने ये जुगाड़ अपने यहाँ पे बनाया। और साथ में हमने एट एम एम के आई पीस को एक पीवीसी पाइप में मैंने फिट कर दिया है, जिससे आगे पीछे करके मैं फोकस को एडजस्ट करूंगा। जिस ही, जिस भी ऑब्जेक्ट को मुझे देखना चाहे, वो दूर का देखना है, थोड़ा पास का देखना है, तो ये आगे पीछे होकर फोकस में आएगा। जैसे कि पेरिस्कोप लेंस होता है उसमें भी एक पार्ट मूव होता है फोकस को करने के लिए, तो उसी तरह से ये यहाँ पे ये काम करेगा। और दोस्तों उसके बाद ये सारी चीजें मैंने यहाँ पे बना ली हैं। अगर आपको ये Full Video देखना तो मैंने अपने दूसरे चैनल पे बनाया हुआ है, उस पर आप देख लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब दोस्तों यहाँ पे मैंने सारे सेटअप को कर लिया और telescope बन के कुछ यार यहाँ पे ऐसा लग रहा है। अब दोस्तों इसमें मैंने काफी सारी चीजों को यहाँ पे देखा। सबसे पहले आप देखिए उस टावर को, टावर कितनी दूर है, और मैंने इसमें जैसे यहाँ पे अपना फोन लगा के देखा, ऐसा लग रहा है यार ये मेरे सामने यहाँ पे खड़ा है। तो यहाँ पे जो जूम 87x निकल के आ रही है ना, काफी डिटेलिंग के साथ यहाँ पे निकल के आ रही है। आप पिक्चर्स यहाँ पे देख रहे होंगे। और साथ में मैं यहाँ पे देखो, यहाँ पे सामने कबूतर है, पास की चीज है, इन्हें मैं मैग्निफिकेशन करके देख रहा हूँ, यानी कि फोकस को एडजस्ट करके देख रहा हूँ। तो यार इनकी जो आंखें हैं, एक एक बाल, इनकी चोंच तक यहाँ पे इतनी प्यारी यहाँ पे लग रही है देखने में। तो अगर यहाँ पे पेड़ वगैरह पे कोई ऐसी चीजें बैठी है, पक्षी बैठे हुए हैं, उन पे आप फोकस करके और जूम करके, यहाँ पे जूम अपने smartphone से नहीं, मतलब कि अपने इस फोकस को एडजस्ट करके जो इसमें हमने लगाया है एट एम एम का आई पीस, उसके द्वारा आप यहाँ पे पक्षियों की डिटेल्ड पिक्चर कैप्चर कर सकते हैं 87x zoom में विदाउट क्वालिटी लॉस के। और दोस्तों मैंने यहाँ पे क्या काम किया, मैंने मून को भी यहाँ पे देखा, मून के क्रेटर्स यहाँ पे साफ यहाँ पे चमक रहे हैं। आप यहाँ पे फर्स्ट इंप्रेशन में देखिए, यहाँ पे जुपिटर के भी यहाँ पे चांद यहाँ पे चमक रहे हैं और जुपिटर यहाँ पे चमक रहा है, और साथ में यहाँ पे यार सन स्पॉट को भी मैंने यहाँ पे देखा है इसी telescope से। दोस्तों आप ये सिंपल सा जुगाड़ बना के एक telescope बना सकते हैं अगर आप एस्ट्रोफोटोग्राफी में भी इंटरेस्ट यहाँ पे रखते हैं तो, क्योंकि मेरा दूसरा चैनल जो है वो एस्ट्रोफोटोग्राफी का ही है। अगर आप इंटरेस्ट रखते हैं तो आप उस चैनल को भी चेक कीजिए। आपको ये ट्यूटोरियल देना था कि अभी हमारे जो स्मार्टफोन्स आज के टाइम पे आ रहे हैं तो ऑप्टिकल जूम यहाँ पे आने लगा। तो ऑप्टिकल जूम जो होता है वो भी एक तरीके का पेरिस्कोप लेंस होता है, यानी एक तरीके का telescope ही होता है, उसमें एक पार्ट होता है लेंस का, वो आगे पीछे मूव होता है जो हमें लाइट की मैग्निफिकेशन को बढ़ा के हमारे सेंसर पे देता है। उसमें क्रॉप वीडियो यहाँ पे नहीं होती है। तो दोस्तों ये था telescope जो मैंने आपको यहाँ पे दिखाया। कैसा लगा आपको मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताना। अगर Full Video आपने नहीं देखा तो नीचे लिंक है, उस पर जाके आप यहाँ पे देख लेना। चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलेंगे किसी वीडियो में, तब तक के लिए thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।